हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? होपफुली आप लोग सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ किचन टिप्स जो कि आप लोग के लिए हो सकते हैं बहुत ही यूजफुल। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी और आई होप आपको ये वीडियो आपके यूज में आएगी। तो मे, मेरी पूरी कोशिश यही रहेगी कि ये वीडियो जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी है किचन टिप्स की, ये आप लोगों के लिए यूजफुल हो। तो प्लीज वॉच कीजिए और यूजफुल वीडियो है तो उसको ध्यान से देखिए ताकि आप उसे यूज कर सके अपनी किचन लाइफ में। तो देखते रहिए वीडियो।
चलिए फ्रेंड्स, फिर शुरू कर लेते हैं अपनी सबसे पहली टिप्स। और सबसे पहली टिप्स है हमारी किचन से ही रिलेटेड। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हम बर्तन धोते हैं किचन में और हमारे पास इस तरीके का जो टब होता है, इसमें पानी इकट्ठा हो जाता है जिसमें कि कोई छेद नहीं होता, कहीं से कोई जाली नहीं होती और हमें बड़ी दिक्कत होती है। और इसमें पानी इकट्ठे होने के कारण इसमें काफ़ी मच्छर भी पनप जाते हैं जो कि हमारे बर्तनों के लिए बेकार होते हैं, गंदगी हो जाती है जिससे, और हमारे खाने में भी फिर वो जाते हैं थोड़ा बहुत। तो हमें क्या करना है, आज जो हमारी पहली टिप्स है वो इससे ही रिलेटेड है। इसका पानी हमें सबसे पहले फेंक देना है। फेंकने के बाद हमें ये एक टॉवल से अच्छे से पोंछ लेना है, तो जो कि सूख जाए, इतना इसको पोंछना कि ये सूख जाए अच्छे से। उसके बाद हमें चाहिए एक पेचकस की ज़रूरत है हमें। तो पेचकस ही आज इस टब को चेंज करने वाला है जो हमारी पहली टिप्स में है। तो हमने यहाँ पे कर लेना है गैस ऑन। तो गैस ऑन करने के बाद हमें क्या करना है कि ये जो पेचकस है इसे बड़ी सावधानी से पकड़कर इसे गर्म कर लेना है। इसे हमें इतना गर्म करना है कि ये जो एक हॉल कर सके। तो हमें यहाँ पे इसे अच्छे से गर्म कर लेना है। तो यहाँ पे मैं इसे अच्छे से गैस में गर्म कर रही हूँ ताकि ये अच्छे से एक मतलब कि कोई छेद ये आराम से कर पाए प्लास्टिक पे। तो बस मैं इसीलिए इसको गर्म कर रही हूँ। तो अब मैंने इसे गर्म कर लिया है फ्रेंड्स। अब आप देख सकते हैं जो टब मेरे पास पड़ा हुआ था, रखा हुआ था, उस पर कर लेना है हमें छेद। तो कई बार हमारे पास इस तरीके के टब होते हैं जिसमें छेद नहीं होता है, तो हमें घरेलू जुगाड़ से ये काम करना है। तो अब देखिए इस पे अच्छे से छेद हो गया है यहाँ पे, और अब ये दोनों तरफ से हमें कर लेना है। एक तरफ से तो मैंने कर लिया था, अब ये छेद यहाँ पे मैंने दोनों तरफ से कर दिए हैं। एक कॉर्नर से मैंने दोनों तरफ छेद बना लिया इस पे, ताकि ये हमारे काम आ सके और इसमें जो है पानी इकट्ठा ना हो और बर्तन जो हम धोएं उसमें पानी आसानी से निकल जाए। तो इसमें मैंने छेद कर लिया है। छेद करने के बाद अब हमें क्या करना है कि एक कोई छोटी सी कटोरी लेनी है इस टाइप की, जो इसके नीचे आसानी से आ जाए। तो इसको इस तरीके से इसलिए रखना है जिससे कि इसका एक बैलेंस बन जाए तिरछा होके। जब ये थोड़ा सा टेढ़ा होके इसका बैलेंस बनेगा तो इसमें हम जो बर्तन धो के रखेंगे उसका पानी सीधा वॉश बेसिन में चला जाएगा। और इसमें बिल्कुल भी पानी जमा नहीं होगा। तो यहाँ पे इस तरीके से देखिए इस पे गैप आ रहा है, तो गैप आ रहा है। अब देखिए मैं आपको पानी डाल के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरीके से हमने पानी डाला और जो हमने इस पे छेद करे थे उसमें से पानी आसानी से निकल गया, देख लीजिए आप। तो ये ट्रिक जरूर आजमाइए। चलिए फ्रेंड्स अब कर लेते हैं दूसरी टिप्स की ओर ध्यान देते हैं। तो दूसरी टिप्स हमारी है धनिया से रिलेटेड। अक्सर हम धनिया लेके आते हैं जो कि सूख जाती है एक दिन के अंदर ही। तो आपको क्या करना है कि धनिया जो लाना है उसकी जो जड़ें होती है उनको काट लेना है, काट के आपको उसे साफ़ कर लेना है ताकि उसमें कोई गंदगी ना रहे। तो इस तरीके की आपके पास जो भी कंटेनर हो एक छोटा सा, मेरे पास ये बटर का था जो जिसे मैं यूज़ करने वाली हूँ। अक्सर हम इसे फेंक देते हैं लेकिन इसे फेंकना नहीं है आपको, इसे आप इसे यूज़ कर सकते हैं, अपने डेली यूज़ में ला सकते हैं। तो आपको ये धनिया साफ़ करके इसके अंदर इस तरीके से रख लेना है स्टोर करके। तो आप यकीन मानिए ये धनिया है आपका जो एक हफ्ते तक भी ये ख़राब नहीं होगा और ऐसी का ऐसे ही ये रहेगा। और आपको जब भी ये इस्तेमाल करना हो आप इसे कर सकते हैं। तो ये धनिया इतना ही फ्रेश रहेगा इसके अंदर। तो इस तरीके से आपको ढक्कन इसका लॉक कर देना है। लॉक करके आप इसे फ्रिज में आप एक हफ्ते के लिए स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी आपका धनिया ख़राब नहीं होगा। और जब भी आपको यूज़ करना है तो आप इसे खोलिए, खोलने के बाद आप इसे धनिया यूज़ करिए। यूज़ करने के बाद आप फिर दोबारा से इसको ढक लीजिए, तो ये धनिया आपका जैसा था वैसा ही रहेगा। तो ये भी हमारे बहुत काम आने वाली चीज़ है। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं तीसरी टिप्स की ओर। तो तीसरी टिप्स ये है कि जब भी हम चाय बनाते हैं फ्रेंड्स तो अक्सर हम चाय पत्ती को बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हैं और अक्सर इसको छान के हम डस्टबिन में डाल देते हैं, लेकिन अब आपको ये नहीं करना है। तो आपको क्या करना है, चाय पत्ती को छानना है और इसको साफ वाटर से फिर एक बार वॉश कर लेना है इस तरीके से, ताकि जो भी इसके अंदर मिठास थी चीनी की वो निकल जाए। तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं खाद के रूप में। तो आप इसे स्टोर करिए, चाहे आप एक हफ्ते स्टोर कर लीजिए किसी बर्तन में, तो उससे आप अपने पेड़ों में डालिए, बहुत अच्छे ग्रो होते हैं पेड़ इससे और ये हमारे एक खाद के रूप में यूज़ होता है। तो ये टिप्स भी आपके काम आएगी। तो चलिए फ्रेंड्स अब देख लेते हैं हमारी लास्ट और आखिरी टिप्स जो कि बहुत यूज़फुल है। तो फ्रेंड्स ये है मेरी एक तांबे की परात जो कि बिल्कुल काली हो चुकी है, देख सकते हैं अब इसमें निशान आ गए हैं बिल्कुल। तो हमें चाहिए इसके लिए आधा लेमन। तो लेमन को हमें क्या करना है, इसे पूरे परात में अच्छे से हमें इसे फैला लेना है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से हमें ये अच्छे से पूरी परात में अच्छे से लगा देना है। तो आप देख सकते हैं कि मैं जैसे जैसे रगड़ रही हूँ वैसे वैसे चमकने लग रहा है। वो इसलिए चमक रहा है क्योंकि जो नींबू होता है वो खट्टा होता है और उसमें एसिड होता है। तो एसिड होने के कारण क्या होता है, हमारा जो तांबे के जो भी बर्तन है वो चमका देता है। तो हमें इस तरीके से ये टिप्स ज़रूर आजमानी है अपने घर पे और इस तरीके से हमें पूरे ये परात पे ऐसे लगा देना है। अच्छे से पहले से आप लगाइए, फैलाइए इस पे अच्छे से रगड़ रगड़ के, ताकि कहीं पे भी कोई जगह छूट ना पाए और इसका जो खट्टापन है वो पूरे परात पे हमारे अच्छे से फैल जाए। और सच बता रही हूँ फ्रेंड्स, अगर आप इसे यूज़ करेंगे तो आप सच में बोलेंगे मुझे thank you. <laughs> तो फ्रेंड्स ये देख लीजिए, इस तरीके से हमने ये सारी परात पे मैंने ये नींबू अच्छे से फैला के लगा दी है। तो ये देखिए, उसके बाद जो भी ये इसका निकला था गंदा, वो मैंने उठा के साइड रख लिया है। ये देखिए कितना काला हो गया है ये। पहले जब मैंने लगाया था उस टाइम पे बिल्कुल अच्छा था और बिल्कुल रगड़ने के बाद ये काला हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे डिश वॉश जो हम, जिससे हम रेगुलर बर्तन धोते हैं। और उसके बाद आपको लेना है इस तरीके का जूना और उससे आपको ये अच्छे से रगड़ लेना है। और सच बता रही हूँ आपको, बिल्कुल भी ज़्यादा घिसने की ज़रूरत नहीं है, ये खुद ही आसानी से छूटने लगेगा। इस तरीके से मैंने इसे डिश वॉश से अच्छे से रगड़ लिया है और अच्छे से मैंने इसको पूरी पार, परात को अच्छे से फैला के इसमें जितना भी डिश वॉश था पूरे पे अच्छे से रगड़ के साफ़ कर लिया है फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं आप। चलिए फिर अब इसको धो लेते हैं। धो के इसका रिजल्ट दिखाती हूँ मैं आपको। तो आप देख सकते हैं अभी तो मैंने ये एक ही बार धोया है और ये इतना साइन करने लग गया है जैसे कि आज ही मैंने इस परात को खरीदी होगी। ये देख लीजिए आप। तो आप देख सकते हैं कि एक नींबू के टुकड़े ने हमारे तांबे के बर्तन को, आप चाहे परात हो, चाहे आपके पास थाली हो, गिलास हो या मंदिर का कोई भी बर्तन हो, तो आप इस तरीके से आप चमका सकते हैं। और आपके ये बहुत यूज़फुल आने वाली वीडियो है ये आपके लिए। तो आप ये देख सकते हैं किस तरीके से मेरी परात बिल्कुल निखर के आई है। ये देखिए, देखिए कितनी चमक गई है। दो तीन बार मैंने इसको पानी से अच्छे से साफ़ कर लिया है। ये देखिए बिल्कुल सोने की तरह ही चमकने लगी है और बिल्कुल चमचमाहट ऐसी लग रही है जैसे कि अभी खरीद के लाए होंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है ये परात मेरी। तो आई ना आपको मेरी टिप्स पसंद। चार टिप्स मैंने आपके साथ आज शेयर करी है, तो मुझे उम्मीद है कि आप इनको फॉलो करेंगे। तो फॉलो कीजिए आप इन टिप्स को ताकि ये आपके भी यूज़फुल हो। तो उसके बाद आप मुझे रिजल्ट बताना ज़रूर। तो ये देखिए कितनी चमक रही है मेरी परात।
सो फ्रेंड्स, कैसे लगे आपको आज के किचन टिप्स? अगर आपको ये टिप्स पसंद आए होंगे तो जरूर कमेंट करके जरूर बताना मुझे, ताकि मैं आप लोगों के लिए और भी अच्छी वीडियो लेके आऊं और आप लोगों के साथ अच्छी अच्छी टिप्स शेयर करूं जो आप लोगों के काम आ सके। तो जरूर कमेंट करके बताइए। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में जल्दी।